नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, तुजर्बे से बड़ा कोई विश्वविद्यालय नहीं है और मुसीबत से बड़ा कोई इम्तिहान नहीं है और वक्त से बड़ा कोई उस्ताद नहीं है। इस पे थोड़ा सा विचार करिएगा। यह अनुभव की बात बता रहा हूं साथियों। और एक बात और कहना चाहता हूं, बिना स्वार्थ किसी का भला करके देखिए, आपकी तमाम उलझने ऊपर वाला सुलझा देगा। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, सितंबर 2023 का महीना बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, वीडियो आपके सामने है। आपके सामने आपके जीवन की खुशियां और ग्रह नक्षत्र संकेत लेकर पुनः आपके सामने आया हूं। सभी मित्रों और साथियों को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं और ऋषि पंचमी भी आएगी, उस व्रत की बहुत बहुत बधाई। इस वीडियो में बहुत कुछ है क्योंकि 29 सितंबर 2023 से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ होगा और वो 14 अक्टूबर तक चलेगा। पितृपक्ष पितृ शांति के लिए अद्भुत माना गया है। यदि आपको किसी ने भी पितृ दोष को लेकर कोई चर्चा करी है तो भयभीत होने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में मैंने बहुत से उपायों की चर्चा की है, प्रत्येक राशि की अलग-अलग। साथ ही सितंबर का महीना ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से आपके लिए कैसा रहेगा, क्या आपको लाभ मिलेगा, कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, या जो कैरियर संबंधी परेशानी उससे मुक्ति मिलेगी, या फिर परेशानियों से जूझना पड़ेगा। क्या भाग्य आपके पक्ष में दस्तक देगा, किन किन क्षेत्रों में विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी, इन सभी चीजों को मैं विस्तार से बताऊंगा। ग्रह नक्षत्रों का राशि परिवर्तन किस किस क्षेत्र पर क्या क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, इस विषय पर नक्षत्र गणनाओं के आंकलन के साथ साथ मैं अपने विचार आपके सामने रखूंगा। साथ ही प्रयास करूंगा कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, स्वास्थ्य और शिक्षा के दृष्टिकोण से सितंबर 2023 का महीना बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, इस विषय पर भी बात करूंगा। गणनाएं लगन के आधार पर भी होगी और गणनाएं चंद्र राशि के आधार पर भी रहेगी। तो सबसे पहले राशिफल पे आऊं, मैं ग्रह गोचर की बात कर लेता हूं। सितंबर माह के प्रारंभ में सूर्यदेव से करता हूं। सूर्यदेव माह के आरंभ में स्वराशि सिंह में संचरण करेंगे। 17 सितंबर से सूर्यदेव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। मंगलदेव माह के आरंभ से अंत तक कन्या राशि में संचरण करेंगे। बुधदेव माह के आरंभ में वक्री अवस्था में सिंह राशि में विराजमान रहेंगे। पंद्रह सितंबर को बुधदेव सिंह राशि में मार्गी होंगे। बृहस्पति देव माह के आरंभ में मेष राशि में विराजमान है और 4 सितंबर को बृहस्पति देव मेष राशि में वक्री अवस्था में संचरण करेंगे। शुक्रदेव माह के आरंभ में वक्री अवस्था में कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं। 4 सितंबर को शुक्रदेव कर्क राशि में मार्गी होंगे।
शनिदेव सितंबर के महीने में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में संचरण करेंगे। राहुदेव मेष राशि में और केतुदेव तुला राशि में संचरण करेंगे। सितंबर माह में ग्रहों का जो युति संबंध है, एक सितंबर से सत्रह सितंबर तक सूर्यदेव और बुधदेव की युति सिंह राशि में रहेगी। सत्रह सितंबर से माह के अंत तक सूर्यदेव और मंगलदेव की युति कन्या राशि में रहेगी। इस माह बुधदेव और शुक्रदेव मार्गीय अवस्था में रहेंगे। बृहस्पति देव और शनिदेव वक्री अवस्था में संचरण करेंगे। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये जो राशिफल है ना, ये चंद्र राशि पर आधारित है। कोशिश ये भी की कि मैं लगन के हिसाब से आपको जानकारी दूं, वो भी आपको जानकारी मिलेगी। आपकी मेष राशि है या मेष लगन है, दोनों ही आधार पर राशिफल पर मैंने मेहनत की है। लेकिन राशिफल को चंद्र राशि से देखने में अच्छा लगेगा। राशिफल महिलाओं के लिए भी है, पुरुषों के लिए भी है, युवाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए भी। और ये राशिफल जनरल है। आप चाहते हैं कि आपके लिए आपकी जन्म कुंडली क्या संकेत दे रही है, तो नीचे नंबर आ रहे हैं, उन नंबरों पर संपर्क करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। मित्रों साथियों, एक बात और कहना चाहता हूं कि मेरा आंकलन है और मैंने कभी किसी पर दबाव नहीं दिया है। ये मानो न मानो ये आपकी मर्जी, ये निवेदन हमेशा मैं आपसे करता हूं। अब सितंबर के महीने में बारह के बारह राशियों पर नक्षत्र गणनाओं के आधार पर क्या आकलन होगा, इस विषय को लेकर आपके सामने। और अब मैं भचक्र की राशि चक्र की ग्यारहवीं राशि यानी कुंभ राशि की बात करूंगा। कुंभ राशि वालों के लिए सितंबर 2023 का महीना नक्षत्र गणनाओं के आधार पर क्या राशिफल का संकेत कैसा रहेगा सितंबर 2023 नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आपके लिए। इन ग्रहों का विभिन्न राशियों में संचरण से आपके ऊपर यानी कुंभ राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, लगन के आधार पर मैं आपके सामने सभी ग्रहों का संक्षिप्त फलादेश रखता हूं। सबसे पहले मैं कुंभ राशि की राशि अधिपति शनिदेव की बात करूंगा। शनिदेव द्वादश और लगन भाव के स्वामी होकर माह के आरंभ में से लेकर अंत तक वक्री अवस्था में कुंभ राशि लगन भाव में शश नामक पंच महापुरुष योग में संचरण करेंगे। लगन भाव में विराजमान शनिदेव की तीसरी दृष्टि तीसरा भाव, सातवीं दृष्टि सप्तम भाव और दसम दृष्टि दसम भाव पर रहेगी। कामकाज, कारोबार, व्यवसाय, नौकरी, आर्थिक स्थिति के लिहाज शनिदेव संपूर्ण विघ्न और परेशान से छुटकारा दिलाने का संकेत दे रहे और आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। मित्रों साथियों, इस समय शनिदेव बहुत ही शुभ अवस्था में संचरण कर रहे हैं। कर्म फलदाता शनिदेव है। कुंभ राशि वालों, साढ़े स्थिति की जो मध्य चरण चल रहा उससे आपको भयभीत होने की जरूरत नहीं। कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर मिलेंगे। सोच सकारात्मक रहेगी, न्याय से लगाव रहेगा और आप मेहनत और परिश्रम और संघर्ष में आपका मन लगेगा। आपकी मेहनत परिश्रम से आपको पूर्ण फल और सफलता मिलेगी। मान सम्मान में वृद्धि होगी, स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, समाज में आपका वर्चस्व बढ़ेगा।
कार्य क्षमता से, कार्य कुशलता की वजह से लाभ मार्ग पर और नए कारोबारी संबंध बनेंगे, मल्टीनेशनल कंपनियों से अच्छे संबंध बनेंगे। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप राजनेता हैं, आप सरकारी नौकरी में हैं, चाहे प्राइवेट नौकरी में, हर जगह आपका मान सम्मान यश बढ़ेगा और आपके लिए प्रमोशन या मनोनुकूल पदोन्नति की संभावना भी है। यदि आपका कामकाज साढ़े साझेदारी में है और आप थोड़ा सा निर्णय रजाबंदी के साथ ले लें तो आर्थिक पक्ष में सुधरता आएगी। हाँ, थोड़ा सा तलखी नहीं हो, इस बात पर ध्यान देना चाहिए। नक्षत्र गणना इस बात का भी संकेत दे रही है कि व्यवसाय में, नौकरी में अपनों का साथ पूरा मिलेगा, जीवन साथी के साथ संबंधों में सुदृढ़ता आएगी। तो ये था राशि अधिपति शनिदेव का लगन में संचरण करने का प्रभाव, क्योंकि बृहस्पति देव से त्रिएकादश संबंध है। मनोबल बहुत मजबूत हो, मनोइच्छाओं की पूर्ति होगी, कम्युनिकेशन स्किल बहुत, व्यापार में सफलता मिल, धन तो मिलना ही मिलना है। हाँ, संतान पक्ष पर थोड़ी सी लापरवाही नहीं करनी। अब बात करते हैं कि सूर्यदेव आपके लिए सितंबर के महीने में क्या संकेत दे रहे। सूर्यदेव सप्तमेश होकर स्वराशि सिंह में सप्तम भाव से संचरण करेंगे। सप्तम भाव साझेदार है, आपका व्यापार है, आपका कारोबार है, डेली इनकम है, आपका पारिवारिक जीवन है, आपका विवाह है। तो सप्तम भाव में संचरण कर रहे हैं सूर्यदेव, सप्तम पूर्ण से लगन भाव को देखेंगे। थोड़ा सा एटीट्यूड पर कंट्रोल करना पड़ेगा, अग्रेशन पर कंट्रोल, अत्यधिक आत्मविश्वास पर कंट्रोल करना पड़ेगा। पारिवारिक दशा समय थोड़ा सा संभल कर चलने का है। इसमें आपको अपनी अपेक्षाओं पर नियंत्रण रखकर अपने स्वभाव में बदलाव की जरूरत है। आपके स्वभाव में अग्रेशन नहीं हो, आपकी वजह से आपके परिवार के सदस्यों में निराशा नहीं हो, इसे क्योंकि आपके स्वभाव की वजह से आपके व्यक्तिगत जीवन के साथ साथ आपके पारिवारिक जीवन में भी थोड़ा सा प्रभाव पड़ेगा। और नक्षत्र गण इस बात का संकेत है कि दाम्पत्य संबंधों में मनमुटाव नहीं आए, इस पर आपको ध्यान रखना। हाँ, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, परिवार में हर जगह इस समय अनुकूलता का संकेत दे रहा है। सरकारी टेंडर का लाभ होगा, कैरियर कामकाज में अपनों का साथ अच्छा मिलेगा और आर्थिक पक्ष में सुदृढ़ता के साथ धन की प्राप्ति होगी। और सरकारी मामलों में कहीं पर भी आपको सफलता में चार चांद लगेंगे। सत्रह सितंबर सूर्यदेव कन्या राशि अष्टम भाव में आएंगे, सप्तम पूर्ण से धन भाव को देखेंगे। यदि आप कामकाज, कारोबार, व्यवसाय, नौकरी में परिवर्तन करने के लिए चाह रहे हैं तो समय का थोड़ा सा इंतजार करना पड़ा। किसी भी नए कारोबार में बिना पारिवारिक रजाबंदी के निवेश नहीं करें और मोटा पैसा लगाना मेरे गणनाओं के हिसाब से अच्छा नहीं है, नुकसान हो सकता है। थोड़ा सा शत्रुओं से सावधान रहना पड़ेगा, आपको नुकसान पहुंच सकता है। बहुत जरूरी है आप अपनी योजनाओं को गुप्त रखें। नौकरी पेशा जातक अपने स्वभाव में नरमी बना गए। शोध के क्षेत्र में प्रयासरत विद्यार्थियों को विशेष लाभ मिलेगा, क्योंकि सूर्यदेव अष्टम भाव से गोचर कर रहे हैं और अष्टम भाव गहन शोध का है।
उच्च शिक्षा प्राप्त कर विद्यार्थियों के लिए अनुकूल से और प्रयासों में सफलता मिलेगी। पढ़ाई में एकाग्रता बढ़ी और मनोनुकूल परिणामों की प्राप्ति होगी। ये था सूर्यदेव का संकेत। अब बात करते हैं मंगलदेव कुंभ राशि वालों के लिए सितंबर के महीने में क्या संकेत है। मंगलदेव तीसरे और दसवें भाव के अधिपति होकर मास के आरंभ से लेकर अंत तक कन्या राशि अष्टम भाव में संचरण करेंगे। अष्टम भाव में विराजमान मंगलदेव चतुर्दशी से ग्यारहवें भाव को, सप्तम दशि से दूसरे भाव को और अष्टम दशि तीसरे भाव को देखेंगे। ये गोचर इस बात का संकेत दे रहे कि भाई अग्रेशन पे कंट्रोल चाहिए, गुस्से पर कंट्रोल चाहिए, जल्दबाजी से बचना बहुत जरूरी, क्योंकि इस गोचर की वजह से आपको जीवन में मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। नौकरी में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में कठिन और थोड़ी प्रतिकूल परिस्थिति भी आपको देखने को मिल सकती है। कार्य क्षेत्र में किसी तरह का वाद विवाद नहीं हो, इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना होगा। अपने वरिष्ठ अधिकारी और सहयोग से वार्तालाप करते हुए भाषा के प्रयोग में विशेष ध्यान दें। पारिवारिक जीवन में किसी की भावनात्मक उथल पुथल से सावधान रहे, होने वाली किसी गलतफहमी से भी आपको दूर रहना है। लेकिन पैसा आएगा, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, कामकाज में अच्छे अवसर मिलेंगे, शोध और रिसर्च के क्षेत्र में भी लाभ मिलेगा और पैतृक संपत्ति का भी आपको लाभ मिलेगा। ये था मंगलदेव का संकेत। बात करते हैं बुधदेव की। बुधदेव पंचम और अष्टम भाव के सहयोग माह के आरंभ में वक्री अवस्था में सिंह राशि सप्तम भाव में संचरण करेंगे। सप्तम दृष्टि लगन भाव को देखेंगे। पंद्रह सितंबर को बुधदेव सिंह राशि में मार्गी होंगे। बुधदेव का सप्तम भाव में संचरण आपके लिए कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय के हिसाब से उत्तम लाभ का संकेत। वैचारिक स्थिरता आएगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, कारोबार में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और कारोबार विस्तार का भी मौके मिलेंगे। यदि व्यवसाय साझेदारी में है तो व्यवसाय गति पकड़ेगा, साझेदारी से अच्छा तालमेल बना रहेगा और कार्य में पारदर्शिता बनी रहेगी। सोच रचनात्मक रहेगी, जिसका फायदा आपको धन लाभ के रूप में मिलेगा। व्यापारिक मामलों में संतान का साथ मिलेगा। इस समय आपको घरेलू जीवन शांतिपूर्ण रहेगा और सामंजस्य बना रहेगा। इसके अलावा एक अच्छी बात और है कि पारिवारिक जीवन में एक, एक मजबूती आएगी आपकी, पारिवारिक परेशानी में कमी आएगी, परिवार की एकजुटता कार्य सफलता में सहायक सिद्ध होगी, दाम्पत्य जीवन में खुशियां बनी रहेगी, जीवन साथी के साथ स्नेह की भावना बन रहेगी और पारिवारिक सदस्यों के आपके अच्छे ताल्लुकात घर का माहौल सौहार्दपूर्ण बनाने में मदद करेगा। तो अच्छा संकेत दे रहे हैं बुधदेव। बात करते हैं बृहस्पति देव। बृहस्पति देव ग्यारहवें और दूसरे भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव मेष राशि में राहुदेव के साथ संचरण करेंगे। चार सितंबर को बृहस्पति देव मेष राशि में वक्री होंगे। बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि सप्तम भाव पर है, सातवीं दृष्टि नवम भाव पर है और नवम दृष्टि लाभ भाव पर है। मैं कामकाज की बात करूं, कारोबार की बात करूं, व्यवसाय की बात करूं, नौकरी की बात करूं, धन की बात करूं तो लाभ मिलेगा, सफलता मिलेगी, अच्छे अवसर, विघ्न बाधाओं से पीछा छूटेगा और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। क्योंकि व्यवसाय में नए नए संबंध बनेंगे, नौकरी में बॉस आपसे प्रसन्न होगा, नौकरी में नई जिम्मेवारी मिल सकती है, कार्यस्थल पर बचत और कार्य की गुणवत्ता में बढ़ोतरी और कार्य आपकी पकड़ में रहेगा।
कम परिश्रम अधिक लाभ की स्थिति बन, बनी रहेगी। समय आपके पक्ष में करवट ले रहा है। बृहस्पति देव की कृपा दृष्टि आपको बनी रहेगी और अपने प्रियजनों के साथ बैठने का भी मौका मिलेगा और सामाजिक समन्वय और पारिवारिक समन्वय बहुत और परिवार का पूरा साथ मिलेगा। इस समय आपके साथियों का, मित्रों का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा और घूमने फिरने का अवसर भी मिलेगा। लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। देश विदेश से कारोबारी संबंध बनेंगे। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे। कैरियर और कारोबार में कानूनी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी और धन की प्राप्ति होगी। बात शुक्रदेव की करते हैं। शुक्रदेव चतुर्थ और नवम भाव के समय माह के आरंभ में वक्री अवस्था में कर्क राशि छठे भाव में संचरण करते, सप्तम दृष्टि बारहवें भाव को देखेंगे। चार सितंबर को शुक्रदेव कर्क राशि में मार्गी होंगे। तो नक्षत्र गणना ये कह रही थोड़ा सा किसी तरह का मोटा लेन देन, कोई व्यवसायिक लेन देन उससे बचना चाहिए, क्योंकि व्यवस्थित नहीं होने की वजह से नुकसान हो सकता है। चाहे नौकरी हो, चाहे कामकाज हो, चाहे व्यापार, कार्यों को सुचारू गति से व्यवस्थित रूप से चला पाना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहां शत्रु आपको परेशान कर सकता है, प्रतिद्वंदी आपको नीचा दिखा सकता है। व्यर्थ के प्रपंचों से अपना आप को दूर रखना और कानूनी मसले में लापरवाही नहीं बरते और कर्जा संबंधी कोई मामला है तो समझौतावादी नीति से अपनाएं। शुक्रदेव का संचरण यह है कि वाद विवादों से आपकी छवि को नुकसान पहुंच सकता है। कार्य में लाभ प्राप्त, कड़ी मेहनत, कठिन संघर्ष करना, थाली में प्रवेश कर कुछ भी नहीं मिलेगा। शुक्रदेव के छठे भाव में उपस्थित आपकी माता के स्वास्थ्य को लेकर भी अच्छा संकेत नहीं, चिंता के संकेत है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा माता जी के। खान पान की गुणवत्ता के प्रति सचेत रहे। यदि आप विद्यार्थी हैं, ये समय आपके लिए पढ़ाई के हिसाब से अच्छा रहेगा। परीक्षा, प्रतियोगिता परीक्षा में विशेष सफलता मिलेगी। कोर्ट कचहरी के संबंधी मामलों में गति आएगी और विदेश जाने का सपना भी पूरा हो सकता है। अब मैं बात करूंगा राहुदेव और केतुदेव। राहुदेव मेष राशि तीसरे भाव में संचरण करेंगे। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय की बात करूं तो आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, नए कारोबारी संबंध बनेंगे, छोटे भाई बहनों को सफलता मिलेगी, मार्केट के क्षेत्र में आपकी साख बढ़ेगी, कारोबारी यात्रा में उत्तम अवसर मिलेंगे। और जिसके घर योगायोग है, नक्षत्र करना इस बात कि परिवार का पूरा साथ मिलेगा, पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी, रोजगार के एक से अधिक साधन उपलब्ध होंगे और धन मिलेगा, अकस्मात धन मिलेगा। केतुदेव तुला राशि नवम भाव में धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, धार्मिक यात्राओं का योग है, घर परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, ध्वजा लहराएगी, कार्य की हो चाहे राजनीतिक, सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे, सुख और समृद्धि में वृद्धि होगी, कैरियर कारोबार में उत्तम अवसर के साथ साथ मार्केट में आपकी साख और आपका वर्चस्व बढ़ेगा। लेकिन बहुत जरूरी है फॉल्स इल्यूजन से दूर रहे, व्यर्थ के भय और भ्रम नहीं पाले, परिवर्तन ज्यादा नहीं करें, मेहनत, परिश्रम और संघर्ष का पूर्ण लाभ मिलेगा। नमस्कार।
तो ये था नौ के नौ ग्रहों का विभिन्न राशियों में विभिन्न भावों में संचरण का लगन के आधार पर संकेत। जब ये ग्रह आपस में संबंध बनाएंगे, दृश्य संबंध, युति संबंध, योगायोग, उस अवस्था में कुंभ राशि वालों के लिए सितंबर 2023 का महीना क्या संकेत है? क्या कारोबार में सफलता मिलेगी? क्या नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा? क्या धन की प्राप्ति होगी? क्या छोटे भाई बहन साथ खड़े रहेंगे? क्या सुख मिलेगा? क्या शिक्षा में सफलता मिलेगी? क्या अनावश्यक परेशान से मुक्ति मिलेगी? जीवन साथी का साथ मिलेगा? कारोबार में अनुकूलता आएगी? लाभ के अवसर मिलेंगे या फिर दुर्घटनाएं हैं? इन संपूर्ण ग्रह नक्षत्र और गणना के आधार पर कैसा रहेगा कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, स्वास्थ्य और शिक्षा के हिसाब से सितंबर का महीना, विस्तार से अब मैं आप चर्चा करूंगा। ये जो राशिफल है वो चंद्र राशि पर आधारित है और सबसे पहले मैं कामकाज की बात करूंगा, कारोबार की बात करूंगा, नौकरी की बात करूंगा, धन की बात करूंगा। कुंभ राशि वालों के लिए शनिदेव लगन और द्वादश भाव के स्वामी गुरु लगन भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में गोचर करेंगे। शनिदेव तीसरी दृष्टि पराक्रम भाव, सप्तम दृष्टि सप्तम भाव और दसम दृष्टि से दसम भाव को देखेंगे। मैं कामकाज, नौकरी, आर्थिक परिस्थिति की बात कर रहा था। कुंभ राशि वाले बृहस्पति तीसरे भाव में मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि सातवें भाव पर, सप्तम दृष्टि नवम भाव पर और नवम दृष्टि लाभ भाव पर है। कुंभ राशि वालों के लिए मंगलदेव अष्टम भाव कन्या राशि में, सूर्यदेव और बुध सिंह राशि सप्तम भाव में संचरण करें। सत्रह सितंबर से सूर्यदेव कन्या राशि अष्टम भाव से गोचर करेंगे। शुक्रदेव कर्क राशि छठे भाव में संचरण करेंगे। गोचर ये संकेत दे रहे हैं कि कार्य के प्रति आपकी रुचि, आपकी मेहनत अवश्य आपको सफलता की राह पर लेकर जाएगी, परंतु सहकर्मियों के साथ व्यवहार में शालीनता रखें, साझेदारी के कार्य में सावधानी से निर्णय लें और आपसी पारदर्शिता बहुत जरूरी है। आप नौकरी में हैं तो समय अनुकूल है, नई नौकरी की तलाश करें जातकों के लिए अनुकूल समय। नौकरी प्राप्ति के कई अच्छे मौके आपके हाथ में आएंगे और अच्छी जॉब की प्राप्ति होगी। कार्यस्थल पर किया गया कोई भी परिवर्तन आपके लिए लाभदायक रहेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी, आर्थिक लाभ सितंबर के महीने में अनुकूलता और लाभ का संकेत अच्छा है। इस समय आप कार्यस्थल में मन लगाकर कार्य करेंगे, रुके हुए सारे कार्य सहजता से पूरे होंगे। इस वजह से आपका आत्मविश्वास और आपका मनोबल बढ़ेगा। प्रतिष्ठित और रसूखदार लोगों से संपर्क बढ़ने के कारण मान सम्मान, धन संबंधी समस्या का समाधान मिलेगा। यदि आपका कामकाज विदेशों में है, यानी आप अपने देश से बाहर रहकर नौकरी कर रहे हैं, व्यवसाय कर रहे हैं, कार्य में अच्छा लाभ मिलेगा। भाग्य भाव में केतु का संचार आपका कारण कार्यों को लॉजिकल तरीके से करते नजर आएंगे और जिससे आपकी कार्य क्षमता बढ़ेगी, कार्यस्थल आपका मान सम्मान और वर्चस्व बढ़ेगा। सत्रह सितंबर सूर्यदेव अष्टम भाव में संचरण करेंगे। व्यवसायिक कामकाज, नौकरी थोड़ा सा नीति नियम सिद्धांतों का पालन, सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं, पेपर वर्क अच्छा होना चाहिए और कानूनी मसलों से दूर रहना बहुत जरूरी। सरकारी नियमों का उल्लंघन नहीं करे और कानून के दायरे में रह के कार्य करेंगे तो अच्छा रहेगा। कोशिश करें व्यर्थ के विवाद, उलझन और तनाव आप पर हावी नहीं हो, बहुत जरूरी है। माह का उत्तरार्ध गैम्बलिंग से दूर रहना बहुत जरूरी। जुआ, सट्टा, लॉटरी में रुचि बढ़ेगी तो हानि का प्रबल संकेत है। लेकिन शनिदेव और बृहस्पति देव की दोनों की स्थिति आपके लिए अनुकूल है। कार्य बहुत जल्दी संभल जाएंगे, प्रतिकूल प्रश्नों को आप बहुत जल्दी निपटा लेंगे और धन और आर्थिक पक्ष को लेकर उत्तम अवसर सितंबर का महीना आपको दे रहा है।
मैं सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से बात करूं, नक्षत्र गण इस बात का संकेत कि पारिवारिक मसलों को लेकर कुंभ राशि वालों को सितंबर के महीने में धैर्य और संयम का परिचय देना पड़ेगा। समझौतावादी नीति अपनानी पड़ेगी। अग्रेशन, अहंकार और अत्यधिक आत्मविश्वास पर काबू करना पड़ेगा और अपने विचार अपनों पर लादना रोकना पड़ेगा, क्योंकि आपके व्यवहार के कारण, आपकी कार्यशैली की वजह, आपकी भाषा शैली की वजह घर के सदस्यों की भावना आहत हो सकती है। पारिवारिक सदस्यों के बीच में आपसी टकराव बढ़ने से घर का माहौल खराब हो सकता है। पारिवारिक सदस्यों के बीच में आपसी तालमेल बिठाना आपके लिए बहुत जरूरी होगा। इस समय खुद को शांत बनाए रखें और जल्दबाजी में कोई पारिवारिक फैसला नहीं लें। थोड़ा सा सावधानी का संकेत है। तीसरे भाव में राहु देव आर्थिक सुदृढ़ता लाएंगे, लेकिन कामकाज, व्यवसाय, नौकरी में इतना बिजी आप रहेंगे कि परिवार को समय नहीं दे पाएंगे। तो काम और परिवार दोनों में तालमेल लाना और तालमेल नहीं बैठने के कारण भ्रम पैदा होगा और कलह का कारण बन जाएगा। इससे बचना बहुत जरूरी है। समय निकाल अगर परिवार का साथ बैठे, उनकी सुने, उनकी आवश्यकताओं पर ध्यान दें। मैं युवा और विद्यार्थी की बात करूं तो कैरियर के दृष्टिकोण से सितंबर का महीना युवाओं के लक्ष्य पूर्ति का प्रबल संकेत दे रहा है, क्योंकि परिवार का पूर्ण साथ मिलेगा और लक्ष्य प्राप्ति में विद्यार्थी और युवाओं को पारिवारिक सदस्यों का मार्गदर्शन महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। लॉ हो, चाहे आर्ट हो, चाहे मेडिकल हो, चाहे तकनीकी क्षेत्र हो, चाहे शिक्षा का कोई भी क्षेत्र हो, कैरियर का कोई भी क्षेत्र हो, सितंबर का महीना अच्छी सफलता का संकेत दे रहा है। शिक्षा में सफलता नहीं, थोड़ा सा ग्रुप स्टडी पर ध्यान देंगे तो और अच्छा लाभ मिले। फिर भी मैं आपसे कहना कि शिक्षा में अरुचि आपको नुकसान देगी, इसलिए इस पर ध्यान दें। पढ़ाई के तरीके में थोड़ा सा सकारात्मक बदलाव लाना जरूरी। वे विद्यार्थी जो विदेशों में अध्ययन करें उन्हें अच्छी सफलता मिलेगी। मन उनको स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में दाखिले संबंधी समस्या से आपको मुक्ति मिलेगी। कुंभ राशि वाले युवाओं और विद्यार्थी सितंबर का महीना कैरियर के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा रहेगा। नया कुछ करने का अवसर मिलेगा। अलग अलग क्षेत्रों में प्रतियोगिता में भाग लेने का मौका मिलेगा, जहां आपको पूर्ण सफलता मिलेगी। आपके गार्जियन, आपके शिक्षक आपकी कार्यशैली से प्रभावित होंगे और आपको सहयोग भी देंगे। बहुत जरूरी है कुंभ राशि वालों को स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ध्यान रखना, क्योंकि स्वास्थ्य प्रतिकूलता का संकेत दे रहा है। यह महीना व्यक्तिगत जीवन में स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से असंतुलन का संकेत दे रहा है। कुंभ राशि वालों सितंबर का महीना स्वास्थ्य को लेकर इस बात का संकेत दे रहा है कि यदि आप अल्कोहलिक है, आप नशा करते हैं किसी भी तरह का, तो नुकसान की प्रबल संभावना है, ध्यान रखें। चाहे थायराइड हो, चाहे मोटापा हो, शुगर हो, ब्लड प्रेशर हो, आंखों संबंधी बीमारी हो, पीठ की सब तकलीफ हो, पेट की संबंधी तकलीफ हो, इस महीने लापरवाही चिकित्सा में नहीं करें, नुकसान हो सकता है। भावनात्मक बैलेंस बनाना बहुत जरूरी। निराशा को अपने आसपास नहीं आने दीजिए। माता पिता के स्वास्थ्य पर ध्यान रखिए, स्वास्थ्य को लेकर जागरूक बने। स्वास्थ्य संबंधी तकलीफों से आपका कामकाज प्रभावित हो सकता है। सकारात्मक सोच और सात्विक जीवनशैली अपनाएं और चिकित्सा का तुरंत सहारा लीजिएगा। मित्रों साथियों, यदि सितंबर के महीने में कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार को लेकर कहीं कोई परेशानी है तो हर शनिवार को शनिदेव के मंदिर जाएं, श्रद्धानुसार तेल का दान दें। शनिवार दिन वयोवृद्ध 60 वर्ष से गरीब व्यक्ति को, जो बहुत ही गरीब व्यक्ति, उसे सरसों का तेल का दान देना बहुत अच्छा रहेगा। हर रोज अपने घर में सरसों का तेल जलाकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम के साथ साथ ओम ह्रीम सूर्यपुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत एक पाठ हनुमान चालीसा, एक पाठ शनि चालीसा और श्रद्धानुसार उड़द गाय को अपने हाथ से खिला देना, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। जैसा कि मैंने आप सब लोगों से निवेदन किया कि 29 सितंबर से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो रहा है और श्राद्ध पक्ष में पितरों की मनाने से घर में सुख शांति आएगी, कामकाज में सफलता मिलेगी, धन की प्राप्ति होगी और जीवन में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। तो श्राद्ध पक्ष में घर की दक्षिण दीवार पर अपने पितरों का फोटो जरूर लगाएं और हर रोज पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें, फूल माला फैलाएं, उनको प्रणाम करें, उनसे आशीर्वाद लें। और श्राद्ध पक्ष में अपने पूर्वजों के नाम पर जरूरतमंद गरीब लोगों को भोजन और वस्त्रों का दान देना भी अच्छा रहता है। भोजन तो हर रोज देना चाहिए 15 दिन। अपने पूर्वजों की मृत्यु तिथि के दिन सदाचारी ब्राह्मण को बुलाकर पूजन तर्पण और अपने पूर्वजों के जो भोजन पसंद था वो भोजन गरीबों को कराए और ब्राह्मण को श्रद्धा अनुसार दक्षिणा जरूर दें। पूरे श्राद्ध पक्ष में पितरों के नाम पर प्रतिदिन शाम के 5 आटे के दीपक जलाकर अवश्य पूजा स्थान में रखें, आपके लिए अच्छा रहेगा। पूरे श्राद्ध पर घर की पहली रोटी पर थोड़ा सा घी लगाए, थोड़ा सा गुड़ रखे और पितरों के नाम से गाय को खिला दीजिए। लगातार श्राद्ध में हर रोज सुबह और शाम मिट्टी के दीपक में कपूर, केसर और जावित्री जलाकर पूरे घर में धूप करी। और बहुत जरूरी है श्राद्ध पक्ष में रुद्राभिषेक करना। इन 15 दिनों में लगभग लगभग 3-4 रुद्राभिषेक तो कर ही ले। और हर रोज कच्चे दूध में थोड़ा सा केसर डालकर भगवान शिव के शिवलिंग अर्पित करने से पितर प्रसन्न होंगे, कैरियर, कारोबार, नौकरी में सफलता मिलेगी और धन की प्राप्ति होगी। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था कुंभ राशि वालों के लिए सितंबर का महीना नक्षत्र गणनाओं के आधार पर राशिफल का मेरा निजी संकेत। मित्रों, साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई गलती हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daatimaharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daatimaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daatimaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daatimaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।